प्रदेश के युवाओं के लिए बड़ी खबर के हर्गाना गुर्प डी परिक्षिवा परिनाम घोशित एचसी ने गुरुप डी का रिजल्ट जारी कर दिया के एचससी चेर्मेन भुपाल खदरी ने इसको रेकर जानकारी दी गई है और ज्यादा जानकारी के लिए इस व अगर हम बात करें तो वो युवा जो लगातार एचससी में रिजल्ट को लेकर के इंतजार कर रहे थे नोकरियां और जॉइनिंग को लेकर के इंतजार कर रहे थे उन तमाम लोगों के लिए युवाओं के लिए ये खबर बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि हमारे साथ आज एक लंबे अंतराल के बाद एचससी के चेर्मेन बोपाल सिंग खदरी है चूंकि मामला कोट के अंदर चल रहा था कोट में लगातार इसको लेकर के सुनवाई हो रही थी अभी भी कुछ मामले कोट के अंदर है लेकिन राहत भरी बात ये है कि हाल ही के जो रिजल्ट निकल है हमारे साथ वोपाल सिंग खदरी साब है उनसे बात करेंगे सर स्वागत है आपका खबर अभी तक पर सबसे पहले आप जो रिजल्ट अभी तक निकाले हैं अपने हाली में उन रिजल्ट के बारे में आप से जानकारी चाहेंगे गुरूप सी को ले करके गुरूप डी को करके और क्या उनका पूरा रिजल्ट अभी निकल गया है अभी कितना बाकी है पूरी विस्तार से जानकारी हमारे बहुत से दर्शक आपका इंतिजार कर रहे थे कि आकिर खबरे अभी तक परकब खदरी साब इसकी पूरी जानकारी जो है वह देखे 10-15 दिन पहले हमने जो C क कि यहां पे गुरूप डी में लग बग दस ग्यारा हजार की सेलेक्शन हुई है तो वह तेरा हजार से उपर हमारे पोस्टें हैं तो वहां भी ढ़ाई जार पोस्टें सिर्फ इसलिए बचगी हैं जो व्यक्ति पांच नंबर लेके ही सलेक्ट हो रहा है तो इस तरह से ढ़ाई हजार जो पोस्टें मौहारे जिसका उन पांच नंबर से कोई एफेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है वो तमाम लोग अलग कर दिया और बाकी जो चाहे नंबर मिले नहीं मिले उस मेरिट के अंदर आ रहे ते वो आपने अभी रेजल्ट जारी बिलकुल हमने दो तरह से रेजल्ट बनाए एक हमने पांच नंबर या धाई नंबर सी में जोड के बनाया और एक इसके बिना बनाया और फिर हमने देखा कि दोनों रेजल्टों में कोमन देट है उसका रिजल्ट हमने डिकलेर कर दिया है इनकी जॉइनिंग की परकरिया किसकी पहले शुरू होगी किस तरीके से होगी सी क्लास की जॉइनिंग लग बग 90% हो चुकी है एक फायर ओपरेटर की अभी थोड़ा डिस्प्यूट है उसमें हम रिजल्ट रिवाइज कर र और आज ही उनकी जॉइनिंग हो रही है हमारी बायमेट्रिक टीम में पहुंच गई है वोफिस में और मेडिकल के लिए उनको बुलाया जा रहा है और अपोइंटमेंटर लेटर जो है ई उससे ही जा रहा है उनके पास कि उसने आकर अपोइंटमेंटर लेना नहीं है सिरा इमेल से डाउन कर लेना उसको अपॉइंटमेंट लेटर घर बेठाई मिल जाएगा तो इसमें क्या ये सभी लोगों को जो आपने रिजल्ट निकाला है क्योंकि डी क्लास के अंदर ये था ना कि एक प्रक्रिया होगी उस प्रक्रिया के तहर मिलेंगी सिर्फ क्वालिफाई क करने वाले कोई जॉब नहीं जो मेरिट में आये हैं उनी की है और जो सेलेक्शन उसमें पोँचे हैं उनी के लिए स्वीद है कि ओगर बैटे ही अपना अपॉइंटमेंटल लाइटर डाउनलोड कर सकते हैं इमेल जा चुकी है बिलकुल जा चुकी है सिस अपसी सबसे पहल ने रिजल्ट जो है जारी किया है और आब उनकी जॉइनिंग की प्रक्रिया शुरू होगी एक बड़ी खबर यहां पर लेकिन खदरी साब आपने ये भी कहा था सरकार के माद्यम से भी ये बात सुनने में आई थी कि डी क्लास के ही जो युवा होंगे वो हो सकता है कि सी मे हों तो ऐसी इस्तिती में एक विरोधा भाष बनेगा तो इसलिए पहले सी की जॉइनिंग कराएंगे ताकि डी में जो जो जॉइन करें वो डी में बना रहे है उसको दوبारा वो जॉब छोड़ करके ना जाए और दوبारा कोई विरोधा भास ना बनाए नहीं मैक्सिमम जो सी की नौकरी जोएन करें और डी की वेटिंग से हम भर लेंगे जो हमने एक दो तीन वेटिंग देनी पड़ें तो हम डी की भी सारी भरेंगे ऐसा नहीं है कि सी के डी के खर ठोड़ के चले जाते हैं सी में सिलेक्ट होने के बाद तो वहां फूटके खाली रह जाएंगी ऐसा नहीं है पूरी सिय हम बरेंगे जो बच्च पर दो जायका और डी में भी सेलेक्ट हो हो रहा है उसकी जगए मोटें से उसके जो है को कट उप मिहरें खरत कर उन पूरी पोस्टों को फिल अप करेगे वो फिल अप हो जाएंगी लेकिन जो सी का जो अभ्यारती है उसको ये भी डर होगा जैसे फायर ओपरेटर्स को है कि रिजल्ट निकल गया तमाम चीजे होगी लेकिन अभी जोइनिंग का उनको पता ही नहीं है कि जोइनिंग आखिर कब तक होगी पर क्रिया जो है वो अगर जादा होती है तो उसके अंदर एक इंसेक्यूरिटी इस बात को होगी कि जो मिल रहा है फिलाल वो ले लिया जाए और जब आगे जोइनिंग होगी कि उस तो तब का तब देखा जाए नहीं कंडिडेट छोड़ सकता है उसके कोई बात त्या थोड़ी है कि अगर उसने एक बार जोइन कर लिया वो दूसरी जग नहीं जा सकता है सी में भी अगर वो लवर पोस्ट पे हैर कल उसका अच्छी पोस्ट पे हो जाता है एकसाईज इंस्पेक्टर में हो जाता है पूर्ड सप्लाइ इंस्पेक्टर में वहाँ भी ऑफ्सन है उसके पास कि वो बड़ी पोस्ट पे जमरीज जा सकता है कुछ सर अभ्यारती भार भी बैठे हैं साथ TGT के हैं उनका ये कहना है कि इसी फॉर्मूले पर हमारा भी रिजल्ट निकलवा दीजी हम भी बहुत समय से इंतजार इसको लेकर कर देए नहीं इसका के लिए हमारे को कौर्ट ने अलाव किया है कौर्ट ने हमारे को परमिट किया है कि आप पर रिजल्ट निकाल सकते हो TGT में भी हमने कोर्ट से रिक्वेस्ट की थी कि आप इस फॉर्मूले पर हम निकाल दें या सोसो एकनोमिक के नंबर हटा के कर दें या जो ऐसी हमारे पास पोस्टे हैं जिसमें कंडिडेट कम हैं पोस्टे ज्यादा हैं उनका हम रिजल्ट निकाल दें अभी तक कोर्ट ने हमारी इस बात को सविकार नहीं किया जिस दिन कोर्ट सविकार कर लेगी अगले दिन ही हम TGT का रिजल्ट पी निकाल देंगे ये रिक्वेस्ट हमने कोर्ट का अगे डाली होई है जो अभियरती हैं डी ग्रूप के कई बार हमने देखा है कि टेक्निकल चीजे भी होती है मेल उनको नहीं पहुचा आया सही मेल आइडी जो है समय पर नहीं दिया हो उनके लिए क्या विकल्प है अगर उनको कुछ जानकारी इसको लेकर नहीं मिल पारी है हैं क्योंकि ये देखने के लिए मिलता है कि हमारा नंबर तो आगे हमारे नंबर तो जो है मेरिट लिस्ट के भी फालतू है दस नंबर पंदरा नंबर फालतू है लेकिन हमारा कहीं जोइनिंग को लेकर के नाम नहीं आ रहाidée ऐसी चीजे भी मैंने पिछले दुनों यहां पर कवर करी है। उसकी सेलेक्शन करेंगे। वो 700-800 आएंगी। पर हम ने देखा तो वो लगबग तीन हजार के करीब इस तरह के हमारे पास रिपरजेंटेशन आई है। और हर रिपरजेंटेशन को हम बड़े गोर से देख रहे हैं। क्यूटनी कर रहे हैं। और उस डिपरजेंट को बलाके दिखा रहे हैं कि यह सर्टिपकेट आपके जो रिक्रूटमेंट्स रूल हैं। उनके ही सहाब से है या नहीं। तो एक तीन सदिशय कमेटी हमारे पास यह का काम पिछले दस दिन से कर रही है। और दस पंदरा का हमारा स्टाप कर रहा है। हमने ही चाथते कि जल्द बाजी में कोई एक और गलती हमारे से हो। तो हम पूरी तसली के साथ और जल्दी ही जो ऐसे कंडिडेट हैं जो इससे परभावित हुए हैं उनकी सेलेक्शन हम करेंगे सर गुरूप 56-57 वाला जो एक बड़ा गुरूप है अलाकि वो कोट के अंदर है लेकिन वो शात्र भी इंदार कर रहे हैं कि सब कुछ हो रहा है हमारी भी जॉइनिंग हो जाए हमें भी कुछ पता चले आगे भाविश्य में क्या करें देख को समय में जाता कुछ नहीं कह सकत है अभी सब जूडिस मामला है इस बारे में जादा कहना ठीक नहीं हो रहा है छेजार कोछ कॉंस्टेबल्स की भी बात आ रही थी सरबढ़ती को ले करके उसकी कोई परक्रिया कब से शुरूरी है या कोई जानकारिया आप देए उसके ओनलाइन अपलिकेशन चल रही है और जल्दी ही वो जो डेट है वो बंद हो जाएगी जब हम देखेंगे कितनी अपलिकेशने आई हैं और फिर हम पीमटी पीस्टी के लिए लगबग अपरैल में ही हम पीमटी पीस्टी पुलिस के जो कॉंस्टेबल हैं 6000 एक हजार महिलाएं और 5000 पुरुस उनकी प्रक्रिया भ कोई प्रभावित होती है किसी तरीके से नहीं हमने जो कोड़ ओप कंड़क्ट है वो मंगवाया है उसमें हमारे को एक्जाम लेने रजल्ट देने स्क्यूट्री करने सारा प्रोसेस करने की छूट है तो इस पे अचार सेहिता का कोई ज्यादा असर नहीं होने वारा है तो सी के जो 10,200 कुछ पोस्ट का रिजल्ट निकला है अभी उसकी जॉइनिंग कब तक आप करवाएंगे लगब मैंने कहा 90 परसेंट की जुएनिंग हो चुकी है फायर बिर्गेड ओपरेटर को छोड़ के और फायर को लेकर के कुछ बता सकें अब अपडेट के उसकी परक्रि और एक लिस्ट हमने डाली है हमने उनकी रेकमेंडेसेंट से डाली है फायर बिर्गेड डिपार्डमेंट की उन्होंने कहा है कि हमारे रिक्रूमेंट रूल के हिसाब से यह इस्टीटूट वैलिड है तो हमने पुरा बच्चों को भी इस्टीट को भी ए मोका दिया है कि व तो औरडिनरी तरीके से सुनवाई हो रही है उसमें थोड़ी तेजी लाने के लिए सरकार एप्लिकेशन लगाए ताकि उसकी तुरंथ सुनवाई हो लगातार सुनवाई हो और उन्हें कोई रहात नहीं हमारा परियास है कि जल्दी से जल्दी बरती हो कुछ चीज़ें कॉन् हमारा भी परपोजल है कि जो सीटी में खामी है मैं कुले दिल से मनता हूं कि सीटी के ड्राफ्ट में जो एक्ट में कुछ खामी है वो अमेंडमेंट होके पहले ठीक हो जाएं और नए सीरे से हम सीटी मई या जून में कराने का परियास करेंगे क्या अमेंडमेंट का विचार चल रहा है अलाकि फाइनल ड्राफ तो बाद में आएगा वो हमने जो अपने सुझाओं हैं कि इन इन वज़े से इस इस कलॉज की वज़े से लिटिकेशन पैदा हुई है तो हमने सरकार से काया कि इन इन पॉइंटों का अपरे में हो कीजिए तो वो सोचल एकनोमिक सबसे बड़ा पॉइंट मानते हैं सर अभ्यार तीवी क्योंकि रिजल्ट इसी वज़े से ज्यादा रुक रहे हैं कहीं सर्टिफिकेट की एक्सपिरियंस की वज़े से रुक रहे ह क्योंकि यह सरकार का और मुख्यमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट था कि जो लाब है वो पिछली पंग्ती तक पोंचे ऐसे व्यक्ति तक पोंचे जिसकी कर में आज तक नोखरी नहीं है तो मैं अपनी ही सरकार की किसी पोलिस को क्रेटिसाइज तोड़ी करूंगा अभी स कुछ आगे की लिए भी पोस्ट अभी बची हुई है कुछ आगे भी निकालने जा रहे हैं गुरुप सी की कुछ पोस्टे जिस तरीके का लक्ष है रखा था को इन आगे नोकरियां दुबारा निकालने को लेकर को इस पोर्ट्स डिपार्डमेंट के हमारे पास कुछ रिक के मन में होंगे कुछ अभी भी शायद हो सकता है रह गए होंगे और वो शोशल मीडिया के जो प्लैटफॉर्म है खबर अभी तक का उस पर अगर अगर अपने सवाल भेजेंगे तो अगली बार उन सवालों का भी जवाब लेने का हम प्रयास करेंगे और सीधे तोर पर जो भरतियां हैं जो अभी तक जिनका रिजल्ट निकला है उनकी किस तरीके की प्रक्रिया रहेगी किस तरीके से जोइनिंग दी जाएगी आचार सहीता का क्या आसार होगा आने वाले समय में कॉंस्टेवल भरती से लेकर के स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की जो भरतियां वो क पाल खदरी की तरफ से जानकारी दी गई गई चैनित भारतियों की आज से भरती प्रक्रिया चिरूक हो गई है क्योंकि देखे शुकरवार को भी छुटी के लेकर जानकारी सामने आई थी लेकिर ऐसी कोई छुटी नहीं के इस छुटी को इसलिए रद क्या गया ताकि भरत कि जिए आई मैं।